आफ नेक्स टूल इस फ्री ट्रान्सफर्म टूल, कोई भी शेप हम बनाते हैं, उसको इजस्मेंट के लिए हमको फ्री ट्रान्सफर्म टूल का जरूरत पढ़ता है, मतलब मान लिजे मैंने कुछ शेप ऐसे बनाए, मैंने कैसे रिक्टेंगल बना दिये, और एक सर्कल बना अभी मुझे दोनों को मिला के ट्रैंस्फॉर्म करना है तो दोनों को मैंने सिलेट कर लिया यहां पर देखिए हमारा आ गया प्र्शनटी करेंगे तो इस तरह का ट्रांस्फॉर्मेशन खोगगा तो ये हैं आपका free transform tool, इसको use करके आप इतना तरीके का changes कर सकते हैं। आपका properties में बहुत सारे options हैं, इसको लेके भी हम लोग transform कर सकते हैं। This is a very simple tool, कोई भी object को हम select करके direct transform कर सकते हैं, दोनों को select करके ये वाले transform tool से भी transform कर सकते हैं। तो इसके कुछ extra advantages हैं, ये free transform tool के, ये क्या-क्या हैं देखिए, यहाँ पर constraint है, free transform है, perspective distort, ये देखिए, perspective distort कर सकते हैं। ये बहुत बड़े option हैं, मैं इसको ज्यादा use करता हूँ अपना text में, मैं एक example दिखाता हूँ, देखिए, text में, जे इसकार institute मैंने लिख दिया, मैंने इसको transform कर लिया, जब हम बीना transform tool का selection से transform करते हैं, तो scale कर पाता हैं। लेकिन जब ये transform tool यूज करता हैं, यहां मैं देखिए, perspective distort यूज करता हूँ, देखिए, मेरा text को मुझे क्या करना पड़ेगा, break करना पड़ेगा, तो object में जाएंगे, object में मैं इसको expand कर देता हूँ, अभी आप इसको transform tool लिजिए, perspective distort, अभी आप ट्रैक कीजिए, तो इस इस type का designs करने में बहुत helpful होता है, free transform tool, इसमें last option है, ये वाला, free distort, free distort मतलब कहीं पर भी आप खीन सकता है, ये point यहां हो सकता है, वो point वहां हो सकता है, तो कहीं पर भी distort कर सकता है, like this, ये वाला shape को ऐसा distort करके देखिए, इसको select कीजिए, यहां पर last option, free distort, ये कहीं पर भी ज जा सकता है, perspective distort में एक perfect आता है, इसमें आप कहीं पर भी लेकर रख सकता है, तो एक angle में रखने में ये वाला distortion काम आएगा, उपर वाला unconstrained, ये constantly proportion होगा, like this, okay, so ये इसको off कर देता है, so बाकी तीन options है, ये transform किया जा सकता है, so this is about your transform tool, thank you.